आज हम परस्पेक्टिव अर्थात परिप्रेक्ष के बारे में फुरी व्याख्या करेंगे जानकारी देंगे आपको और परिप्रेक्ष या परस्पेक्टिव होता क्या है इस बारे में भी आपको जानकारी देंगे यह आप देख रहे हैं, परिप्रेक्ष और यह परिप्रेक्ष इसमें आपको जुरूर अंतर दिखाई दे रहा होगा, यह आपका सीधा है और यह आपका थोड़ा यहां से बड़ा और यहां पीछे जाके छोटा होता जाता है, यही हमारा पर्स्पेक्टिव है, यानि जो भी चीज, किसी भी प्रकार की हमारे पास जो सामने सीनरी है, या कोई वस्तू है, या गारी है, या रेल गारी है, वो सामने जो है, जो आपके बिलकुल सामने है, वो बड़ी दिखाई देगी, और जो उसके पीछे, जितनी दूर तक हो जाएगी, जितनी पीछे वो हमारे को दिखाई देगी उतनी ही वो कम होती जाएगी उसकी लंबाई चोड़ाई कम होती जाएगी आपने रेलगारी को देखा होगा या कहीं अगर ऐसे नहीं देखा है सामने तो आपने कागजों में या अपने किताबों में या कहीं भी आपने जरूर देखा होगा या फि फ्मूछ जो है वो फिल्कुल छोटी ची दिखाई देती हैं उसको ही परस्पेक्टिव कहते हैं पर्थात जो वस्तु आपको निकट से जितनी दिखाई देती है वो दूर जा करके नहीं दिखाई देती है यही कारण है हम जो हम दूर को जैसे हम अपने दूर को दृष्टी डालते हैं हम जैसे पहार पर तो काफी दूर तक नजरे जाती है मैदान में थोड़ी कम दूर तक जाती है लेकिन पहार पहारों पर एक पहाड से दूसरे पहाड पर आप जब देखेंगे तो चीज़ चोटी छोटी दिखाई देती, व्ही परस्पेक्टिव है। आप जहां खड़े हैं वहहां आपको मकान भड़ा दिखाई देर होगा, लेकिन जो दूर के मकाने वो शोटे छोटी दिखाई डिके घुटे हो हैं कि आपको मकान के बदलतो अशा दिकना शुरू हो जाता है वही परस्पेक्टीफ हैं पर्स्पेक्टी व करना में अब हरें ने दिखा ईब करने में धताया है र्फिक पर्सपेक्टीफ को ले करके हम आज थोड़ी सी हरा Sum उसकी व्याख्या या विशिलेशन या आपको उसको ड्राइंग में दिखाने की कोशिश करेंगे देखिए पहले तो यही देखिया कि यह हमने पूरे का पूरा ब्राबर बना रखा है और इसको हमने किर्चा बना रखा है यह देखिए यह जो अक्षर यहां पर बड़े बनाए है वो देरे देरे करके इधर को कम हो गये है यही परिप्रेक्ष्य है या परस्पेक्टिव है यही परस्पेक्टिव है सामने बड़ा उसके बाद दीजिए छोटा हो जाता है अब अगर हम बस की बात करते हैं अगर बस जब आपने बस देखी होगी तो अगर आप फ्रंट में उसके सामने उसके खड़े हैं तो पीछे को जो छोटी छोटी दिखाई लेती है जैसे कि हम बस की अगर हम बात करते हैं तो ये हमारी मालो बस बन रही है ये इस तरह से जो है हमारी यह बस के उपर का जोग है न, अगर यह छोटा हो गया न पीछे इसी तरह से छोटा होके यहां हमारे को जो है वो बड़ी वो दिखाई देगी यह हमारे को बड़ा दिखाई देगा इधर को भी थोड़ा छोटा दिखाई देगा अगर हम यहां खड़े हैं, तो इधर को भी छोटा दिखाई देगा है, यह जितने भी कला से संबंधित मित्र हैं, और अभी वो ज्यादा बड़े नहीं हुए, यानि अभी कला के क्षेत्र में आए हैं, तो उनके लिए भी एक जानकारी है कि हम किस तरह से जो है वो, यह इसको आगे से बड़ा और जितना इधर को जाएगा उतना हम छोटा दिखाएंगे, यह हमारी चलो, यहानी लाइट है, तो यहां होगी, मालो यह लाइट है, अब हम पीछे को ले जाते हैं, तो पीछे को भी क्या होगा, कि हम इसको यह अगर इस तरह से हम इसको थोड़ा बाहर निकाल के, यह और क्यूंकि यह, अब यह यहां बड़ा हो गया, और यहां पर यह छोटा हो गया, यही परस्पेक्टिव है, अब यहां हम यह खिर्किया या शीशे जो है, वो बना लेते हैं, यह, पीछे को हम ने छोटा बना दिया, यहां पर अब इसको हम थोड़ा यहां यह अंदर का हिस्सा जो हमने देख लिया है जिसके उपर सामान रखते बस के उपर वह हमने पीछे को बना दिया यह हमारी लाइटे हो गए यह बड़ी यह चुटी हो जाएगी और यह शीशे आगे अब देखिए यह यहां पर भी यह जो है थोड़ा सा बड़ा होगा और यह यह वाला शीशा थोड़ा चोटा होगा यहां एक और लाइन होगी, ताकी थोगा नीचे, और यहां पईये, यहां पईया होगा, और यहां छोटा पर यहां, यहां आग होगा में आग होगा है, आला कि यह अभी जो छटी से दस्वी तक आप लस्पी तक जहां तक भी आप पढ़ते हैं उसी साथ से भी पर्सपेक्टिव नहीं आता है पर्सपेक्टिव शायद आगे कहीं जहां ट्रेनिंग हो गया होती है या कोई कोई उसे आगे निकलता है कोई कि ड्राइबं में कोई अचीवनेंट करता है कला में या लेक्टर भरने के लिए उसे मे इसको जो है वो लिया जाता वे इस्कूनों में नहिं जी लेकिन यहां सिरफ इसलिए हम बता रहे हैं आपको की परस्पेक्टिव का मतलब ड्रॉइंग में जो है या हमारी जिंदगी में है परस्पेक्टिव का बहुत हाला कि परस्पेक्टिव बोलते हैं इसको अंग्रेज लेकिन इसमें आर बीच में होने से परस्पेक्टिव हो जाता है हमारी बाशा में जी स्तरा से में तो उस perspective में जो है वह हमारा drawing जो है वह इस तरह से बनती है हर जगा पर जो हमें जो परस्पेक्टिव है इसका एहसास होता है कैसे वहला क्योंकि जो नजदीक की चीज़ है वह आपको बड़ी दिखेगी और जो दूर है जितने दूर तो उसी से अंदाजा लगाते हैं कि यह तो बहुत दूर है सारय का सारा आपको नजदीक दिखता होता तो आपको लगना तो यहां यहीतों जिसको मरिग-icional बार कि इसा समझते हैं पसी पाने हैं ज्यद्धीकी होता बचशु नहीं होता हो अलग बात लेकिन फिर भी हमें मरिग- यह हमार लिए एक लाब दाइक चीज रहें सोता है। कि दूर की चीज नजदीक दिखाई देराी। नियुक्त है कि दूर क writes यह जग़ा है। इसी परस्पेक्टिव के कारण हमें दिखाई देती है तो यह जो है हमारा परस्पेक्टिव आपको परस्पेक्टिव बारे में बता दिया है और जैसे ही जैसे कोई और इसमें हमारे को कोई तरतीम या अगेंडमेंट लगती है या कोई नई चीज हमें इसमें मिलती है या को अगली बात आपसे जिभू करेंगे फिलहाल जो है आपका ये परस्पेक्टिव हमारा बस का हमने बनाया ये हमारा अगर हम इसकी फिनिशिंग करते हैं वो तो फिल ड्राइंग हो जाएगी लेकिन हम जो इसको सिरफ अभी आपको परस्पेक्टिव के बारे में बताने के द्राइंग के लिए नहीं बनाया है ये अभी हमने द्राइंग के लिए नहीं बनाया है ये सिरफ हमने दिखाने के लिए आपको परस्पेक्टिव का अर्थ समझाने के लिए किया है आला कि इसी में अगर हम बात करें तो कुछ परस्पेक्टिव और बाकि एक 3D जिसको कहत एम हमें दिखा जबा है. हर चीज में क्या होता है? कि तीन आयाम होते हैं. लंबाई, चोड़ाई और मॉटाई. इस में भी हमारे तीनों आयाम हैं. ये आपकी लंबाई ये चोड़ाई ये मॉटाई hierarch मॉटाई जो भी है. इदर को मुटाई ले सकते हैं इदर को उंचाई तीन चीजे तो हमारे को चाहिए होती ही होती है तीन चीजे लंबाई चोड़ाई मुटाई या उंचाई ठीक है तो यह जो है इसमें हमारे को एक पर जो इसके बात की अगर हम बात करेंगा तो 3D जो है उसमें आती है जिसमें कि हमें जैसे फिल्में भी कई बार 3D एक दो फिल्म आई है 3D की जिसमें कि ऐसा लगता है कि वह हमारे उपर आ रही है गाड़ी आ रही है पर से बस आ रही है रेल आ रही है तो असलिब भी हमारे उपर आ जाएगी कि उसमें 3-dimensional जो है वो प्रभाव डाला हुआ हुआ उसमें कुछ जो है वो इसका भी योगदान होता है जो हमारा परस्पेक्टिव है उसका भी योगदान होता है तो लेकिन वो सब्जेक्ट अलग है थोड़ा सा 3D का उसको अगली बार हम करेंगे इसके बारे में बिताएंगे लेकिन फिरहाल हमारा आज का जो सब्जेक्ट था वो था तो यह को वार चीज में जो एनोर सब हमा था मैं यदा कि अग्frame भूनाते हैं था वह तो और तरीक buttue ये तो सिर्फ हमने डाइम उसके लिए 3D के लिए ही आपनों को स्पष्ट करने के लिए बनाया है वज तो यहाँ यह भी बना है आगे बहुता है जो रोकता है यह लाइटे है और भी इसमें चोटी बोटी लाइटे कुछ ना कुछ तो होता ही यह इस तरह से तो यह जो हमारा आज का विशे था और इस विशे को हमने थोड़ा विश्तार दे करके आपको बताया और साथ में इसकी हमने शकल भी बना के दे दी कि परस्पेक्टिव क्या होता है या परिप्रेक्ष क्या होता है आला कि परिप्रेक्ष का थोड़ा सम अलग वो ले ले लेते हैं लेकिन पिंदी में परिप्रेक्षी हिसको के तैने ओज्ए झाल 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 झाल